Hey everyone, welcome back to the accountancy class. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि लास्ट क्लास में हमने क्या किया था, गुडविल का ट्रीटमेंट सीखा था कि admission of a partner में गुडविल का ट्रीटमेंट क्या होता है। तीन केसेस हमने लास्ट क्लास में कवर किए थे और मैंने कहा था कि जो बाकी के केसेस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो आ गई है नेक्स्ट वीडियो। इस वीडियो में हम जितने भी रिमेनिंग केसेस हैं, बहुत सारे MCQs सब कुछ करने वाले हैं। So without wasting any time फटाफट से क्लास को स्टार्ट करते हैं। ओके, सो केस 4, तीन केसेस जैसे मैंने आपको बताया हमने कवर कर लिए थे। केस 3, केस 2, केस 1, ये हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था। आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम केस 4 कवर करने वाले हैं और वो क्या है, गुडविल ब्रॉट इन काइंड। क्या मतलब है, 2 मिनट में कहानी सुनेंगे और आपको सब समझ में आ जाएगा। देखो, मान लो ये दो पार्टनर्स थे, मान के लो आपको पता ही है कि दो पार्टनर्स थे, है ना। क्या नाम था इनका? इनका नाम था चंगू और मंगू, याद है ना, भूले तो नहीं? चंगू और मंगू। हुआ क्या था, हुआ ये था कि एक नया पार्टनर जिसका नाम पंगू था, वो पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर बनना चाहता है, है ना। पंगू को पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर बनना है। कितने शेयर के लिए? 1/4 शेयर के लिए। क्या रेशियो थी इनकी? 2:1। ठीक है, ये सब हमें पता है, हमने सेम एग्जाम्पल पहले भी लिया था। अब हुआ ये कि जब भी इस पार्टनर का एडमिशन होता है उस टाइम पे हम देखते हैं हमारे फर्म की गुडविल कितनी है। हमारे फर्म की गुडविल कितनी थी? 1,20,000। चंगू और मंगू के फर्म की जो गुडविल थी उस टाइम थी 1,20,000। तो देखा जाए तो जो पंगू है इसको गुडविल का शेयर लाना होता है। क्यों लाना होता है, गुडविल का क्या मतलब होता है, सब कुछ हम पहले ही कवर कर चुके हैं। अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी है तो आराम से पहले वाली वीडियो देख लो, आपको सब समझ में आ जाएगा। पंगू को क्या करना होता है, गुडविल का शेयर लाना होता है 1/4 ऑफ 1,20,000, करेक्ट है। तो पंगू को 30,000 रुपीज़ लाने थे, लेकिन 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 हुआ क्या, पंगू जी कह रहे हैं कि यार सुनो चंगू मंगू सुनो, तुम दोस्त हो मेरे, मेरे पास 30,000 रुपये कैश नहीं है। पंगू ने क्या बोला कि मेरे पास 30,000 रुपये कैश नहीं है, लेकिन मेरे पास ना कुछ एसेट्स हैं। एसेट्स जैसे कि मशीनरी, मेरे पास कुछ मशीनरी है जो इस पार्टनरशिप फर्म में काम आ सकती है। जिस चीज़ का तुम बिजनेस कर रहे हो उसमें वो काम आ सकती है। वो मशीनरी 20,000 रुपये की है। मैंने नई मशीनरी ली थी 20,000 रुपीज़ की, बिल्कुल नई पड़ी है, मैंने यूज़ भी नहीं करी। ये सुनो, कुछ और एसेट्स हैं, मान लो कि इसने बोला कि मेरे पास कुछ स्टॉक भी पड़ा है, उस स्टॉक को भी तुम बेच सकते हो। वो स्टॉक कितने का है? 10,000 रुपीज़ का। तो उसने क्या कहा कि यार मेरे पास 30,000 रुपये कैश तो नहीं है, लेकिन मैं कुछ एसेट्स ला सकता हूँ जिसकी वैल्यू 30,000 ही बनेगी। 20,000 की मेरे पास मशीनरी है, 10,000 का मेरे पास स्टॉक है, हो गए 30,000। यस और नो? इसको क्या बोलते हैं? Goodwill brought in kind. Kind का मतलब क्या है? Other than cash.
कि आप कैश में तो नहीं लाए, लेकिन एसेट्स के फॉर्म में आप अपनी गुडविल का शेयर ले आए, अदर देन कैश। चंगू और मंगू ने कहा कोई बात नहीं है भाई, 30,000 रुपये तेरे बनते थे, 30,000 रुपये का तू सामान लेके तो आ रहा है ना, 30,000 रुपये के तू एसेट लेकर तो आ रहा है ना, चलेगा। अब देखो एंट्रीज कैसे होंगी, पहले जो एंट्रीज होती थी बिल्कुल वैसे ही होंगी, डिफरेंस क्या है देखो। सबसे पहले अब पंगू को अपने गुडविल का शेयर लाना होता था, क्या एंट्री करते थे आप? हमने सीखा था एंट्री क्या होती थी, cash account debit to premium for goodwill, यही एंट्री हमने सीखी थी, राइट। अब बात सिर्फ इतनी है कि इस एंट्री में एक छोटा सा चेंज आएगा। क्यों? क्योंकि पंगू कैश लेके नहीं आया, पंगू कैश लेके तो नहीं आया, वो क्या लेकर आया? मशीनरी। तो पार्टनरशिप फर्म में आई है मशीनरी एसेट, और जब भी आप एसेट रिकॉर्ड करते हो तो क्या करते हो? डेबिट। हमारे पास 20,000 की मशीनरी आ गई, हाँ जी आ गई। हमारे पास 10,000 का स्टॉक आ गया, बिल्कुल आ गया, 10,000 का स्टॉक आ गया, करेक्ट। और ये क्या है? ये है प्रीमियम फॉर गुडविल, ये नए पार्टनर का गुडविल का शेयर है, प्रीमियम फॉर गुडविल इसको हम कहते हैं, PFG, premium for goodwill. कितने का? 30,000 का। इसके बाद तो सब कुछ सेम है। क्या सेम है आपको पता है? इसके बाद क्या होगा? इसके बाद जो ये प्रीमियम फॉर गुडविल है ये सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स में हो जाता है डिस्ट्रीब्यूट, बिल्कुल होता है, ठीक है। सेक्रीफाइसिंग पार्टनर जैसे कि हमने लास्ट एग्जांपल में लिया था, चंगू और मंगू सेक्रीफाइस कर रहे थे 2:1 में ही। इनकी जो न्यू रेशियो थी, हम लास्ट वाला एग्जाम्पल ही कंटिन्यू कर रहे हैं, जो न्यू रेशियो थी वो थी 2:1:1, और चंगू और मंगू की 2:1 आई थी sacrificing ratio. कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता था देखो, प्रीमियम फॉर गुडविल डेबिट, क्योंकि अब आपको इसको करना है distribute, premium for goodwill account आप इसको करोगे डेबिट, कितने से? 30,000 से, और ये 30,000 30,000 किस में डिस्ट्रीब्यूट होगा? चंगू और मंगू में, चंगू मंगू, ठीक है। अब sacrificing ratio क्या है? 2:1, तो चंगू को कितना मिलेगा? 20,000 और मंगू को मिलेगा 10,000। बस कुछ अलग हुआ? हाँ हुआ, लेकिन बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है इनफैक्ट, ठीक है। एसेट्स लेकर आया, एसेट्स डेबिट कर दिए। क्या आपको समझ में आया गुडविल ब्रॉट इन काइंड का मतलब क्या है? बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। येस और नो? क्वेश्चंस कैसे आते हैं जरा वो देखते हैं। देखो क्वेश्चन देखो। ओके, सो देखो बहुत ही अच्छा एमसीक्यू मैंने आपके लिए बनाया है, ठीक है। इसमें आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे गुडविल ब्रॉट इन काइंड के, सब कुछ क्लियर। देखो क्या है क्वेश्चन कि Ram and Mohan they are partners in a firm sharing profits in the ratio of 3:2, दो पार्टनर्स थे, ठीक है। On 1 April 2021 they admit Sohan as a partner for 1/4 share in the profits. एक नया पार्टनर आया है सोहन 1/4 शेयर के लिए। Sohan contributed following assets towards his capital and for his share of goodwill. अब हुआ ये है, ठीक है, क्या बोला इन्होंने कि सोहन अपने कैपिटल का जो शेयर है और अपने जो गुडविल का शेयर है, दोनों का शेयर एसेट्स की फॉर्म में लाया है।
दोनों ही एसेट की फॉर्म में लाया, कैश उसके पास था ही नहीं, ना तो वो कैपिटल के लिए कैश लेकर आया ना ही वो गुडविल के लिए, दोनों के लिए वो क्या लेकर आया, एसेट्स लेकर आया, ठीक है। स्टॉक लेकर आया 60,000 का, उसके पास 80,000 के कुछ डेटर्स थे, लैंड 1 लाख की, प्लांट एंड मशीनरी 40,000 की, ये सारे वो अपने कैपिटल और गुडविल के लिए लेकर आया, बिल्कुल सही। On the date of admission of Sohan the goodwill of the firm was valued at 6 lakh. What is the amount of goodwill to be credited to Ram? आपसे पूछा गया कि राम को गुडविल का कितना शेयर मिलेगा। सबसे पहले मुझे एक चीज़ बताओ, अब वो ये सारे के सारे एसेट्स लेकर आया कैपिटल के लिए भी गुडविल के लिए भी। अब आपको पता कैसे चलेगा कि कैपिटल के लिए कितने एसेट्स और गुडविल के लिए कितने एसेट्स? एंट्री कैसे करोगे, ध्यान से सुनो। अब आपको क्या दिया हुआ है कि पूरे फर्म की गुडविल कितनी है, पूरे फर्म की गुडविल है 6 लाख रुपीस, करेक्ट, 6 लाख रुपीस। तो मुझे एक बात बताओ मुझे कि जो सोहन है वो 1/4 शेयर के लिए आया या नहीं आया? बिल्कुल आया। तो 1/4 शेयर के लिए आया तो उसको गुडविल कितनी लानी थी, 1/4 ऑफ 6 लाख, यस और नो? तो उसको गुडविल लानी थी 1,50,000 की, करेक्ट। अब आपको पता है कि जितने भी वो एसेट्स लेकर आया है उसमें से 150 तो गुडविल का पार्ट है, बाकी रिमेनिंग जितना भी है वो सारा क्या है, कैपिटल का। एंट्री कैसे होगी इसकी, बहुत ही ध्यान से देखो, ध्यान से समझो, ध्यान से, ठीक है, कि वो क्या क्या लेकर आया। सबसे पहले वो लेकर आया स्टॉक। अब पार्टनरशिप फॉर्म में स्टॉक आया, कोई भी एसेट आएगा तो डेबिट होगा, कितना है, 60,000 का, राइट। उसके बाद आपके पास डेटर्स भी आए हैं, मुबारक हो, डेटर्स अकाउंट डेबिट कितने से, 80,000 से। उसके बाद आपके पास लैंड आई है 1 लाख की, land account debit 1 lakh. Plant and machinery भी आई है, PNM account debit कितने से, 40,000 से। अगर आप देखोगे तो इनका टोटल कितना आ रहा है, 60 प्लस 80, 140, 240, 280, 2,80,000 है वो टोटल एसेट्स लेकर आया है। 280 में से प्रीमियम फॉर गुडविल कितना है, 280 में से प्रीमियम फॉर गुडविल है 1,50,000, यस और नो? 1,50,000 है प्रीमियम फॉर गुडविल। बाकी जो भी बच गया वो क्या है, वो इसका कैपिटल है, मतलब सोहन्स Capital Account, वो अपने कैपिटल के लिए लेकर आया। कितना बच गया, 1,30,000 I guess, बिल्कुल, 60 80 140, 240, 280, 180, यस और नो? सोहन्स Capital Account. क्या आपको समझ में आया? ये एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट थी, अगर ये क्लियर हो गई तो क्वेश्चन हो चुका है कि वो ये सारे एसेट्स लेकर आया। अब इसमें गुडविल का भी पार्ट था, कैपिटल का भी पार्ट था, तो आपने पहले निकाला कि गुडविल का पार्ट क्या है, क्योंकि आप उसी का निकाल सकते हो, राइट। आपको फर्म की गुडविल दे रखी है, तो 150 था जो सोहन की गुडविल का पार्ट था, उसको क्रेडिट कर दिया। सोहन का कैपिटल का पार्ट क्या हो गया, जो ये बैलेंसिंग फिगर आ रही है, 130 की। क्या आपको समझ में आ गया? लेकिन हमें क्वेश्चन में पूछा क्या गया है कि राम को कितनी गुडविल मिलेगी, वो तो निकालो। अब सबसे पहले उसके लिए मुझे क्या चाहिए, उसके लिए मुझे चाहिए sacrificing ratio. अब एक चीज़ मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताई थी, इस बार दोबारा से बताता हूँ कि अगर आपको सिर्फ राम और मोहन की क्या गिवन है, ओल्ड PSR, और जो न्यू पार्टनर है उसका शेयर गिवन है और कुछ भी गिवन नहीं है कि न्यू रेशियो क्या है ये भी गिवन नहीं है, जो नया पार्टनर है उसने पुराने वाले पार्टनर से कैसे कैसे शेयर लिया वो भी गिवन नहीं है। तो इस केस में क्या होता था जल्दी से बताओ मुझे कि जो आपकी sacrificing ratio है, जो आपकी sacrificing ratio होती है वो क्या होती है, वो आपकी ओल्ड रेशियो ही होती है। जब कुछ भी गिवन नहीं होता तो इसका मतलब जो पार्टनर्स हैं वो अपनी ओल्ड रेशियो में ही सेक्रीफाइस कर रहे हैं। कुछ भी गिवन नहीं है तो इसका मतलब उन्होंने 3:2 में ही सेक्रीफाइस किया होगा। क्या ये बात आपको समझ में आ चुकी है? बिल्कुल आ चुकी है। अब हमें जर्नल एंट्रीज नहीं करनी, हमें आंसर निकालना है, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ कि जो राम है, हमें राम का शेयर निकालना है। सिंपली फटाफट से बता दो कि राम को कितना मिलेगा। देखो गुडविल कितनी है, 1,50,000। जो नया पार्टनर है वो 1,50,000 लेकर आया, अभी देखा हमने, ये 1,50,000 आपको दिख रहा है, हाँ जी 1,50,000। और अब राम सेक्रीफाइस कितना कर रहा है, रेशियो क्या है, रेशियो है 3:2, रेशियो है 3:2, तो इसका मतलब राम सेक्रीफाइस कर रहा है इसका 3/5 part. 150,000 multiply by 3 divided by 5, इसको जरा हम सॉल्व करते हैं। 1,50,000 divided into 3 divided by 5, answer आ गया 90,000। Answer is 90,000। क्या आपको समझ में आया? राइट, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको एक MCQ के थ्रू समझा दिया कि इन काइंड अगर होगा तो आपको कैपिटल का शेयर कैसे निकालना है, गुडविल का शेयर कैसे निकालना है। क्लियर हो गया? फटाफट से नेक्स्ट केस पे चलते हैं, case number 5। Okay, next case क्या है जरा देखो। केस नंबर 5, 4 केस हमारे हो चुके हैं। New partner does not bring goodwill in cash. इसका मतलब क्या है कि ना तो वो कैश में लेकर आया है, ना ही वो काइंड में लेकर आया है, ना वो कोई एसेट लेकर आया, ना वो कैश लेकर आया। सर ये क्या होता है, लेकर तो आना चाहिए था उसको, बिल्कुल लेकर आना चाहिए था। तो देखो होगा क्या, ध्यान से समझो। ये हमने लिए अपने एग्जाम्पल में चंगू और मंगू, C और M, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म यूज करते हैं हम। और हमारा जो नया पार्टनर था वो कौन था, पंगू, बिल्कुल सही। कितने शेयर के लिए, 1/4 शेयर के लिए। और गुडविल कितनी थी हमारी, 1,20,000। सेम एग्जाम्पल, तो इसको कितनी लेके आनी चाहिए थी, 1/4 मल्टीप्लाई बाय 1,20,000, 30,000। अब 30,000 इसको गुडविल लेकर आनी चाहिए थी, ये हमारा एग्जाम्पल था। 30,000 गुडविल लेके आनी चाहिए थी। कैश लेकर आया क्या? नहीं लेकर आया। क्या एसेट्स लेकर आया? वो भी नहीं लेकर आया, खाली हाथ आ गया। ये हो सकता है कैपिटल का शेयर ले आया हो। अभी हम किसकी बात करें, गुडविल की। गुडविल के लिए ये कुछ भी लेकर नहीं आया। अब चंगू और मंगू क्या कहेंगे, अरे भाई साहब सुनो, हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, हमें गुडविल का कॉम्पेंसेशन तो मिलना ही चाहिए। भाई कॉम्पेंसेशन चाहिए ना, हम सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तुम खाली हाथ आए कैसे? खाली हाथ तो तुम्हें आना ही नहीं चाहिए था। ये सुनो, अब ध्यान से सुनो कि पंगू ने क्या कहा। पंगू कहता है कि यार सुनो, माना मैं कैश लेके नहीं आया, माना मैं गुडविल लेके नहीं आया, मेरे पास कोई एसेट्स नहीं है, मेरे पास कोई कैश नहीं है, ठीक है। तो ऐसा कर लेते हैं, आपको कॉम्पेंसेशन चाहिए, आप कॉम्पेंसेशन ले लो, आप कॉम्पेंसेशन ले लो। मेरा जो पार्टनरशिप फर्म में करंट अकाउंट ओपन होगा, मेरा जो पार्टनरशिप फर्म में करंट अकाउंट ओपन होगा उसको डेबिट कर दो। उसको डेबिट मतलब कि आप पहले ही मान के चलो कि आपने मेरे करंट अकाउंट से पैसा ट्रांसफर कर दिया। अब देखो पार्टनर है ना, जो नया पार्टनर है पी पंगू, राइट। अब इसको पार्टनरशिप फर्म से पैसा तो मिलेगा, प्रॉफिट का शेयर मिलेगा, हो सकता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिले, दुनिया भर की चीज़ें होती है, सैलरी मिले, कुछ भी मिलेगा। जब वो उसके करंट अकाउंट में जाएगा, राइट, तो ये क्या बोल रहा है कि आप मेरे करंट अकाउंट से पहले ही क्या कर लो, पैसा निकाल लो, डेबिट कर दो उसको, क्या कर दो, डेबिट कर दो और अपने Capital Account में ले लो। हाँ या ना, समझ में आया? तो उन्होंने क्या बोला कि मैं पैसे लेके नहीं आया, लेकिन जो मेरा अकाउंट ओपन होगा पार्टनरशिप फर्म के साथ उसमें से लिख लो ना भाई, उसमें से निकाल लो पैसे। यस और नो? कैसे करेंगे एंट्री, ध्यान से देखो क्या बोला इसने। जब भी ये कैश में लेकर नहीं आएगा तो मैं क्या करूंगा, नया पार्टनर जो है, न्यू पार्टनर, यहाँ पे कौन है, Pangu, new partners current account को डेबिट कर दो अभी से। आपको पता है करंट अकाउंट या Capital Account का डेबिट करने का मतलब क्या है कि पैसे आपने निकाल लिए, उनको जो पैसे देने पड़ते हैं, है ना, डेबिट कर दिया। और ये किसके लिए है, प्रीमियम फॉर गुडविल के लिए, प्रीमियम फॉर गुडविल के लिए, ठीक है। इसके बाद जो ये प्रीमियम फॉर गुडविल है ये तो आप सेक्रीफाइसिंग पार्टनर में बांट ही दोगे, ये तो आपको पता ही है कैसे बांटते हैं। फर्स्ट केस से करते हुए आ रहे हैं हम कि premium for goodwill to sacrificing partners. फर्क क्या हुआ, हमने फर्स्ट केस क्या किया, जब वो कैश लेकर आता है तो यहाँ पे हम कैश डेबिट कर लेते हैं। अगर वो कैश लेकर नहीं आता तो फिर क्या करते हैं, कोई एसेट लेकर आया, एसेट डेबिट कर लिया। अब ना ही वो कैश लेकर आया ना ही वो एसेट लेकर आया, तो हमने उसके करंट अकाउंट को करना है डेबिट। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? नहीं आई कोई दिक्कत नहीं है, फटाफट से क्वेश्चन देखते हैं और क्लियर हो जाएगी। देखो ओके सो देखो ये एमसीक्यू देखो क्या कह रहा है ये एमसीक्यू कि on the admission of Rao, एक नया पार्टनर आया है Rao, goodwill of Murthy and Shah is valued at 30,000। जब राव का एडमिशन हुआ था उस टाइम पे गुडविल की वैल्यू कितनी थी, 30,000 rupees. Rao is to get 1/4 share of profits, ठीक है। Previously Murthy and Shah shared profits in the ratio of 3:2। पहले उनकी रेशियो क्या थी, 3:2। Rao is unable to bring amount of goodwill. क्या लिखा यहाँ पे कि Rao is unable to bring, वो गुडविल का अमाउंट नहीं लेकर आ पाया, ठीक है। आपसे पूछा गया calculate the amount of goodwill to be credited to Murthy. मुझे सबसे पहले तो ये बताओ कि राव को गुडविल लानी कितनी थी, राव शेयर कितना है, 1/4। उस टाइम पे गुडविल कितनी थी, 30,000। कितना आ जाएगा ये, 7,500। तो राव को 7,500 रुपीज़ लेकर आने थे गुडविल के लिए, लेकिन वो नहीं ला पाया किसी भी कारणवश, वो नहीं ला पाया, ज़्यादा हिंदी हो गई, 7,500 वो नहीं ला पाया, ठीक है। तो हमने अभी देखा कि अगर वो गुडविल नहीं लेकर आता तो हम क्या करते हैं, हम राव का करंट अकाउंट डेबिट कर लेते हैं, राउस करंट अकाउंट मैं कर दूंगा डेबिट, कितने से? 7500 से टू फॉर गुडविल। ये 7500 क्या है? प्रीमियम फॉर गुडविल है, 7500, यस और नो। अब ये प्रीमियम फॉर गुडविल, इसके बाद तो सब कुछ सेम है। ये प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट जो आपका 7500 आया, ये तो फिर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा किसमें? मूर्ति में और शाह में। अब यहाँ पे भी आपको न्यू रेशियो वगैरह कुछ नहीं दी, सिर्फ आपको ओल्ड रेशियो और उसका शेयर दिया है। अगेन यहाँ पे जो मूर्ति और शाह के बीच में sacrificing ratio होगी वो क्या होगी? 3:2। तो आप क्या करोगे, 7500 को 3:2 में डिस्ट्रीब्यूट करोगे, मूर्ति का शेयर आएगा 4500 और इसका आएगा 3000, राइट। तो आपसे पूछा गया था कि मूर्ति का शेयर कितना है, आंसर क्या हो गया 4500। बहुत ही सिंपल है, गुडविल बहुत आसान है, एडमिशन बहुत आसान है, accounts ही बहुत आसान है। आपको समझ में आ गया, राइट। हमने 5 केसेस कर लिए हैं, 5 या 6, 5, 5 के 5 केसेस क्या क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है, वेरी गुड। देखो सो आज हमने जो हमारे 2 केसेस बचे हुए थे गुडविल के वो भी कर लिए, ठीक है। कौन कौन से केसेस थे कि अगर गुडविल वो काइंड में लेके आ रहा है एसेट्स की फॉर्म में, तो आप क्या ट्रीटमेंट करते हो, क्या जर्नल एंट्रीज होती है, और अगर वो गुडविल लेके ही नहीं आ रहा तो क्या ट्रीटमेंट होती है, ठीक है। सो I hope आपको ये दोनों के दोनों केसेस समझ में आ चुके होंगे। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन आपके लिए ही है, प्लीज़ मुझे अपना डाउट बताइए, मैं उसको ज़रूर सॉल्व करूंगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं so please don't forget to like, share and subscribe. मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए।